गुड मॉर्निंग बच्चों। देखिए, आज हम जो चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है रासायनिक अपक्रिया एवं समीकरण। ये चैप्टर कक्षा दस का साइंस का पहला चैप्टर है। तो इस चैप्टर के विषय में आज हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आपने कक्षा नौ में पढ़ा होगा कि जो परिवर्तन होते हैं, परिवर्तन कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। कक्षा नौ में आप पढ़ चुके हैं कि परिवर्तन जो आपके होते हैं कितने? दो प्रकार के होते हैं। एक आपका होता क्या? भौतिक परिवर्तन, और दूसरा आपका क्या होता है? रासायनिक परिवर्तन। भौतिक परिवर्तन ऐसा परिवर्तन होता है जिसमें पदार्थ का गुण क्या होता है? नहीं बदलता है। पदार्थ की केवल क्या होती है? अवस्था चेंज होती है और पुनः उस अवस्था को क्या किया जा सकता है? भौतिक परिवर्तन में उस अवस्था को प्राप्त किया जा सकता है। लेकिन जो आपका रासायनिक परिवर्तन है, ये वाला, इसमें आपने पढ़ा होगा कि इसमें क्या होता है? जो पदार्थ का गुण होता है वो चेंज हो जाता है। तो इस अध्याय में हम केवल रासायनिक परिवर्तन के विषय में पढ़ेंगे कि रासायनिक परिवर्तन होता क्या है, उसको हम प्रदर्शित कैसे करते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि इस अध्याय में हम पढ़ने वाले क्या क्या हैं। तो इस अध्याय में सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि रासायनिक अपक्रिया क्या होती है, यानी रासायनिक जो परिवर्तन होता है उसी को क्या कहेंगे? रासायनिक अपक्रिया कहेंगे, जिससे नए पदार्थों क्या हो, क्या हो, निर्माण हो। इसके बाद हम पढ़ेंगे कि रासायनिक अपक्रिया में अभिकारक क्या है, उत्पाद क्या है, ये सब जानेंगे। उसके बाद जो हम ये पढ़ेंगे कि रासायनिक अपक्रिया का प्रेक्षण कैसे करेंगे कि रासायनिक अपक्रिया हो रही है या फिर नहीं हो रही है। और इसके बाद हम पढ़ेंगे कि इस रासायनिक परिवर्तन को प्रदर्शित कैसे करते हैं, जो रासायनिक परिवर्तन हो रहा है। इसके बाद जो हम जानेंगे कि जो रासायनिक अपक्रिया होती है उस अपक्रिया को हम संतुलित कैसे करते हैं। तो आपकी कक्षा दस में केवल एक ही विधि है संतुलन की, चरणबद्ध क्या करना, संतुलित करना। तो इसमें आप ये भी सीखेंगे कि जो समीकरण है, जैसे ये आपका क्या, ये आपका समीकरण लिखा हुआ है, अब इसको हम संतुलित कैसे करेंगे ये भी सीखेंगे इसमें। उसके बाद हम जानेंगे कि जो रासायनिक अपक्रिया होती है ये कितने प्रकार की होती है। जैसे देखिए आपकी रासायनिक अपक्रिया के प्रकार ये भी जानेंगे। इसमें आप देखेंगे जो सबसे पहली आपकी रासायनिक अपक्रिया है कौन सी है, संयोजन अपक्रिया, ये जानेंगे। रासायनिक अपक्रियाओं के प्रकार में इसमें हम पांच प्रकार की अपक्रियाएं पढ़ेंगे। कितने? पांच प्रकार की अपक्रियाएं। सबसे पहली आपकी अपक्रिया हो जाएगी संयोजन अपक्रिया। इसके बाद जो आपकी दूसरी अपक्रिया है ये हो जाएगी वियोजन अपक्रिया, वियोजन अपक्रिया भी इसमें पढ़ेंगे। उसके बाद हम जो तीसरी अपक्रिया है क्या है, विस्थापन अपक्रिया, ये विस्थापन अपक्रिया, इसके विषय में जानेंगे विस्थापन अपक्रिया क्या होती है। चौथी है आपकी द्विविस्थापन अपक्रिया, ये भी जानेंगे द्विविस्थापन अपक्रिया क्या होती है। इसके बाद जो आपका पांचवा है पांचवा हम जानेंगे ऑक्सीकरण और अपचयन अपक्रिया। अब ऑक्सीकरण और अपचयन को हम रेडॉक्स अपक्रिया के नाम से भी जानते हैं, रेडॉक्स। तो ये भी जानेंगे हम कि रेडॉक्स अपक्रिया क्या होती है। ये पांच प्रकार की अपक्रिया जानेंगे हम। इसके बाद हम पढ़ेंगे कि जो आपका दैनिक जीवन है, इसमें जो आपकी उपचयन अपक्रिया है, ये रेडॉक्स अपक्रिया से संबंधित है। रेडॉक्स अपक्रिया दो प्रकार की होती है, एक होती है उपचयन, एक दूसरी अपचयन। तो इसमें जानेंगे उपचयन अपक्रियाओं का प्रभाव क्या होता है हमारे दैनिक जीवन में। इसमें आप जानेंगे संक्षारण क्या होता है, और उसके बाद जो आपका अंतिम पॉइंट है विकृत गंधिका, ये जानेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, चैप्टर स्टार्ट करते हैं। इस चैप्टर का आपको नोट्स भी प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो सबसे पहले देखिए चैप्टर में है आपका रासायनिक अपक्रिया। रासायनिक अपक्रिया क्या होती है तो आपको पता होगा, हमने बताया कि ये क्या है, एक प्रकार का रासायनिक परिवर्तन है। तो ऐसा परिवर्तन जिनमें नए गुण वाले पदार्थों को क्या हो, निर्माण हो, उसी को हम क्या कहेंगे, रासायनिक अपक्रिया कहेंगे। यानी जो आपका परिवर्तन है, आपका क्षणों में पढ़ चुके हैं कि भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन। तो इसमें क्या है, ऐसा परिवर्तन जिसमें नए गुण वाले पदार्थ का निर्माण हो, उसे हम क्या कहेंगे, रासायनिक अपक्रिया कहेंगे। अब रासायनिक अपक्रिया में आपका दो पॉइंट होता है, एक होता है अभिकारक और दूसरा होता है उत्पाद। तो सबसे पहले समझते हैं कि अभिकारक क्या है और उत्पाद क्या है। जैसे देखिए, मान लीजिए हमने दो पदार्थ लिए, ए प्लस बी। अब ए प्लस बी हमने लिया तो हमारा तीसरा पदार्थ जो बना क्या बना, सी। अब देखिए इसमें जो ए प्लस बी है आपका इधर वाला जो पदार्थ हमने लिया है, रासायनिक अपक्रिया से पूर्व जो पदार्थ लिए जाते हैं उसी को हम क्या कहते हैं, अभिकारक कहते हैं। क्या, अभिकारक कहते हैं। और रासायनिक अपक्रिया के उपरांत, रासायनिक अपक्रिया के उपरांत जो आपका पदार्थ बनता है, जैसे यहां पर क्या बना, सी बना, तो इसी को हम क्या कहेंगे, उत्पाद कहेंगे। इसी को क्या कहेंगे, उत्पाद कहेंगे। यानी हम कह सकते हैं कि रासायनिक अपक्रिया से पूर्व जो पदार्थ लिए जाते हैं रासायनिक अपक्रिया करवाने के लिए, उसे हम क्या कहेंगे, अभिकारक कहते हैं। और रासायनिक अपक्रिया के उपरांत जो पदार्थ आपका बनता है उसी को क्या कहते हैं, उत्पाद कहते हैं। ये हमेशा देखिए, आप देखेंगे तो ये आपका कौन सा है साइड, ये आपका राइट साइड है, और ये आप देखेंगे तो ये कौन सा साइड है, लेफ्ट साइड है, सॉरी ये आपका लेफ्ट साइड है। तो इसमें आप जब देखेंगे तो जो राइट साइड में उत्पाद को लिखा जाता है और लेफ्ट, लेफ्ट साइड में किसे लिखा जाता है, अभिकारक को लिखा जाता है। तो इसमें यही बताया गया है, जैसे आपने देखा इसमें क्या है, अभिकारक लिखा हुआ है। तो अभिकारक क्या होता है, ऐसे पदार्थ जो रासायनिक अपक्रिया में हिस्सा लेते हैं।
और उसके बाद क्या है? उत्पाद। उत्पाद क्या होता है? ऐसे पदार्थ जिनका निर्माण रासायनिक प्रक्रिया में होता है। अब इसके उदाहरण भी दिए हुए हैं, जैसे जो आपका पहला उदाहरण है भोजन का पाचन, लोहे पर जंग लगना, दही का बनना, ये सब क्या है? रासायनिक परिवर्तन है, रासायनिक परिवर्तन है। और जो रासायनिक परिवर्तन होता है उसी को क्या कहते हैं? रासायनिक अपक्रिया कहते हैं। तो ये सब क्या है? रासायनिक अपक्रिया के उदाहरण हैं। इसके बाद देखिए रासायनिक अपक्रिया के प्रेक्षण, यानी जो रासायनिक अपक्रिया हो रही है उसका प्रेक्षण हम कैसे कर सकते हैं कि रासायनिक अपक्रिया हो रही है या नहीं हो रही है। जैसे इसमें पहला पॉइंट जो दिया हुआ है आपका, अवस्था में परिवर्तन। अवस्था में परिवर्तन का मतलब क्या है? जैसे पदार्थ की तीन अवस्थाएं होती हैं, ठोस, द्रव और गैस। तो मान लीजिए कोई पदार्थ ठोस से द्रव में बदल रहा है, या ठोस से गैस में बदल रहा है, या द्रव से ठोस में बदल रहा है, तो यदि अवस्था में परिवर्तन हो रहा है इसका मतलब क्या हो रहा है? रासायनिक अभिक्रिया हो रही है। दूसरा पॉइंट है आपका रंग में परिवर्तन। जैसे रंग में क्या हो परिवर्तन आए, लाल से नीला हो जाए, नीला से लाल हो जाए, या कुछ भी हो जाए, तो उसमें क्या कहेंगे? रंग में परिवर्तन हो रहा है, यानी रासायनिक अपक्रिया हो रही है। इसके बाद है आपका तापमान में क्या परिवर्तन। जैसे तापमान में परिवर्तन होता है, मान लीजिए आपका पहले तापमान था 10 डिग्री सेंटीग्रेड, अब क्रिया के उपरांत तापमान क्या हो गया, मान लीजिए 50 डिग्री सेंटीग्रेड, तो तापमान में परिवर्तन भी क्या है? रासायनिक अपक्रिया का एक लक्षण है। उसके बाद क्या है? गैस का उत्सर्जन, कोई गैस निकल रही हो तो उसे हम क्या कहेंगे? रासायनिक अपक्रिया हो रही है। इसके बाद हम जानते हैं कि रासायनिक अपक्रिया को प्रदर्शित कैसे करते हैं। ये देखिए, रासायनिक अपक्रिया को प्रदर्शित करना, तो इसको हम दो प्रकार से प्रदर्शित कर सकते हैं। एक तो आपका क्या हो जाएगा? शब्द समीकरण, और दूसरा आपका क्या हो जाएगा? रासायनिक समीकरण। शब्द समीकरण हम क्या करेंगे? शब्दों के द्वारा प्रदर्शित करेंगे। जैसे देखिए इसमें क्या है, जिंक लिया गया, जिंक को हमने लिख दिया केवल शब्दों के द्वारा। सल्फ्यूरिक अम्ल लिया गया, इसको शब्दों के द्वारा लिख दिया गया। अब जब इसकी अपक्रिया हुई तो आपका जिंक सल्फेट बना और हाइड्रोजन गैस निकली। तो इसको हमने क्या किया? शब्दों के द्वारा लिख दिया, शब्दों के द्वारा। तो जब शब्दों के द्वारा लिखें तो उसे हम क्या कहेंगे? शब्द समीकरण कहेंगे। उसके बाद आपका क्या है? रासायनिक समीकरण। रासायनिक समीकरण क्या होता है? जब हम क्या करें, उस अपक्रिया जो रासायनिक अपक्रिया हो रही है उसको संकेतों के द्वारा लिखें। जैसे यहाँ पर देखिए जो आपका जिंक लिखा हुआ था, अब इसका संकेत क्या होता है? जेड एन। जिंक का संकेत होता है जेड एन। तो हमने संकेत के द्वारा लिखा। सल्फ्यूरिक अम्ल को हमने किसके द्वारा लिखा? H two S O four. फिर यहाँ जिंक सल्फेट बना तो उसको हमने Z N S O four. Hydrogen को हमने लिख दिया उसके संकेत एच टू के द्वारा। तो रासायनिक समीकरण क्या हुआ? संकेतों के द्वारा किसी रासायनिक अपक्रिया को प्रदर्शित करना ही क्या है? रासायनिक समीकरण है। नीचे लिखा भी हुआ है, जब रासायनिक परिवर्तन को तत्वों के प्रतीक या अभिकारक और उत्पाद के रासायनिक सूत्र, जैसे ये देखिए जिंक का रासायनिक सूत्र जेड एन, सल्फ्यूरिक अम्ल का रासायनिक सूत्र H two S O four, रासायनिक सूत्र के द्वारा जब इसको क्या करें, प्रदर्शित करें, तो इसे क्या कहेंगे? रासायनिक समीकरण कहेंगे।
देखिए, जो रासायनिक अपक्रिया होती है उसकी कुछ आवश्यक परिस्थितियां भी होती हैं, जैसे ताप कितना रखना है, दाब कितना देना है, उत्प्रेरक क्या होता है, कौन सा उत्प्रेरक लेना है जिससे अपक्रिया हो, हो जाए। उत्प्रेरक का काम क्या है, अपक्रिया को घटा देना या बढ़ा देना। तो ये सब क्या करते हैं, तीर के जो निशान होता है, तीर का जो निशान होता है उसके ऊपर लिखते हैं। जैसे देखिए यहाँ जो आपकी रासायनिक अपक्रिया लिखी हुई है, ये आपकी क्या है, रासायनिक अपक्रिया है। ये यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, तीर लगा हुआ है। अब इसके ऊपर अगर ताप को लिखना है, मान लीजिए सौ डिग्री सेंटीग्रेड, तो इसे हमने लिख दिया। तो ये सब क्या किए जाते हैं, तीर के ऊपर लिखे जाते हैं। जैसे ताप हो गया, दाब हो गया, ये सब क्या करते हैं, तीर के ऊपर लिखते हैं। तो ये आपने देखा। इसके बाद जो है हम देखते हैं कि जो अपक्रिया होती है उसका संतुलन भी किया जाता है। उसी को क्या कहते हैं, रासायनिक अपक्रिया को संतुलित करना। तो रासायनिक अपक्रिया को हम संतुलित कैसे करते हैं ये भी जान लेते हैं। जैसे आपने कक्षा नौ में पढ़ा होगा द्रव्यमान संरक्षण का नियम। तो द्रव्यमान संरक्षण का नियम जो कहता है कि जो आपका द्रव्यमान होता है किसी भी पदार्थ का, द्रव्यमान का ना तो निर्माण होता है ना ही विनाश होता है। यानी रासायनिक अपक्रिया के पहले और बाद में जो द्रव्यमान रहता है वो क्या रहता है, संरक्षित रहता है। तो इसी को क्या कहते हैं, द्रव्यमान संरक्षण का नियम। तो क्या होता है इसमें, जो आपके परमाणु होते हैं, जैसे देखिए यहाँ आपकी रासायनिक अपक्रिया लिखी हुई है, ये आयरन का परमाणु का जो आयरन का परमाणु है उसको किसके द्वारा प्रसिद्ध करते हैं, एफई के द्वारा। इसमें देखिए वाटर है, इसमें हाइड्रोजन का भी परमाणु है और ऑक्सीजन का भी परमाणु है। तो ये सब क्या है, जो परमाणु है, ये इधर आपका क्या है, अभिकारक है, इधर आपका क्या है, उत्पाद है। तो अभिकारक और उत्पाद में, या आप कह सकते हैं रासायनिक अपक्रिया के पहले और रासायनिक अपक्रिया के बाद जो परमाणु है आपके क्या होने चाहिए, बराबर होने चाहिए, तभी हम क्या मानेंगे कि समीकरण क्या है, संतुलित है। जैसे <clears throat> एक एग्जाम्पल के द्वारा हम क्या करते हैं, समझते हैं। देखिए जैसे हमने लिया एच टू हाइड्रोजन गैस ली plus O two oxygen gas ली। अब इसकी क्रिया हमने करवाई तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की अपक्रिया होती है तो क्या बनता है आपका, पानी बनता है, एच टू ओ। अब देखिए यहाँ हाइड्रोजन के दो परमाणु लिखे हुए हैं, ये जो आपका दो लिखा हुआ है इसका मतलब क्या है, हाइड्रोजन के दो परमाणु, ये यहाँ दो लिखा है ऑक्सीजन के दो परमाणु। तो इधर अभिकारक में आपने हाइड्रोजन के दो परमाणु लिए, ऑक्सीजन के दो परमाणु दिए, तो इधर भी हाइड्रोजन के दो परमाणु होने चाहिए, ऑक्सीजन के दो परमाणु होने चाहिए। लेकिन यहाँ पर देखिए हाइड्रोजन के दो दो परमाणु लेकिन ऑक्सीजन का एक ही परमाणु है इधर वाले में।
तो जब ऑक्सीजन का एक परमाणु है तो इसे हम क्या कहेंगे, अभी ये समीकरण संतुलित नहीं है। परमाणुओं की संख्या क्या होनी चाहिए, जो परमाणु है आपके परमाणु की संख्या क्या होनी चाहिए, आपस में बराबर होनी चाहिए। तो देखिए यहाँ पर जो आपका हाइड्रोजन है ये वाला, इसको हम क्या कर देते हैं, पहले ऑक्सीजन को संतुलित करते हैं। तो हमने यहाँ क्या लिख दिया, दो लिख दिया, दो से क्या किया, मल्टीप्लाई कर दिया। तो यहाँ आप देखिए दो से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ दो हाइड्रोजन पहले से था, दो मल्टीप्लाई हो गया यानी चार हाइड्रोजन हो गए। ऑक्सीजन कितना हो गया, दो हो गया। अब इधर भी संतुलित करेंगे, ऑक्सीजन तो इधर दो है, हाइड्रोजन को क्या करना है, चार करना, तो दो हाइड्रोजन तो पहले से हैं, तो दो हमने आगे क्या कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया। तो अब आपका दो हाइड्रोजन यानी चार हाइड्रोजन इधर, दो ऑक्सीजन इधर, तो चार हाइड्रोजन इधर, दो ऑक्सीजन इधर। तो ये आपका समीकरण क्या हो गया, संतुलित हो गया। यानी जो रासायनिक अपक्रिया होती है उसमें दोनों तरफ परमाणुओं की संख्या क्या होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए, तभी हम क्या कहेंगे, रासायनिक समीकरण आपका संतुलित है। इस, इसीलिए कहा भी गया रासायनिक अपक्रिया के पहले यानी अभिकारक एवं उसके पश्चात उत्पाद, प्रत्येक तत्व के परमाणुओं की संख्या क्या होनी चाहिए, समान होनी चाहिए, संख्या समान होनी चाहिए। तो इसमें आपका क्या है, संतुलन का एक नियम दिया हुआ है, चरणबद्ध संतुलित करना। ये जो आपका नियम है चरणबद्ध संतुलित करना, इसमें क्या करते हैं, एक एक परमाणु को हम संतुलित करते रहते हैं। जैसे देखिए ये आपकी क्या दी हुई है, रासायनिक अपक्रिया दी हुई है, इधर आपका अभिकारक है और इधर आपका उत्पाद है। अब आप अभिकारक में देखेंगे तो इधर क्या है, एक आयरन है, लेकिन इधर तीन आयरन है, तो ये समीकरण क्या है, संतुलित नहीं है। इधर एक ऑक्सीजन है तो इधर आपका चार ऑक्सीजन है। तो अब इस समीकरण को क्या करते हैं, हम संतुलित करते हैं, यानी इधर भी जो परमाणु की संख्या है और इधर भी जो परमाणु की संख्या है, दोनों तरफ क्या करते हैं, बराबर करते हैं। तो जब बराबर करेंगे तो उसे हम क्या कहेंगे, समीकरण संतुलित हो गया। तो इसको हम क्या करें, चरण में संतुलित करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, कोई तत्व लेंगे उसको संतुलित करेंगे, उसके बाद दूसरा तत्व लेंगे, तो इसी चरण में एक चरण, पहला चरण, दूसरा चरण, तीसरा चरण, इसी प्रकार से क्या करेंगे, समीकरण को हम संतुलित करेंगे। देखिए जो संतुलन का एक नियम होता है कि सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो समीकरण होता है उचित गुणांक लगाकर, ऐसा नहीं कि जैसे यहाँ देखिए जो ऑक्सीजन आपका लिखा हुआ है यहाँ, तो यहाँ हमने दो लिख दिया या चार इधर था तो चार इधर हमने लिख दिया तो समीकरण संतुलित हो गया। गुणांक लगाएंगे, गुणांक का मतलब होता है आगे गुणा करना। मान लीजिए यहाँ गुणा कीजिए या यहाँ गुणा कीजिए, कुछ भी कीजिए, यहाँ गुणा कर सकते हैं आप, यहाँ गुणा कर सकते हैं, चार से, तीन से, दो से, जिस प्रकार से आपका समीकरण संतुलित हो जाए। ऐसा नहीं कि आप जैसे यहाँ ऑक्सीजन लिखा है, देखिए जैसे यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, ऑक्सीजन है, अब यहाँ दो नीचे हमने लगा दिया, सफिक्स के रूप में कभी नहीं लगाएंगे, हमेशा गुणांक के रूप लगाए। अगर दो ऑक्सीजन बढ़ाना है तो आगे दो से क्या करेंगे, गुणा करेंगे। और जब आगे गुणा करेंगे तो ये पूरे जो आपके जितने भी परमाणु हैं, जैसे मान लीजिए यहाँ पर आपका हाइड्रोजन और ऑक्सीजन है, सभी में क्या होगा जाएगा, गुणा हो जाएगा। जैसे इसको हम क्या करते हैं, समझते हैं। देखिए जैसे इसको हम समझते हैं एक एग्जाम्पल के द्वारा। मान लीजिए आपका एच टू वो लिखा हुआ है, एच टू वो, अब हमने दो से अगर गुणा किया गुणांक लगा के, तो इसका मतलब है पहले एच टू ओ लिखा हुआ था, पहले दो हाइड्रोजन थे और एक ऑक्सीजन था, लेकिन जैसे हमने दो से गुणा किया तो अब हाइड्रोजन दो थे, यानी दो गुणे दो, दो दूनी चार हाइड्रोजन हो गए और ऑक्सीजन दो एक कम दो, इस प्रकार से होता है। जैसे देखिए मान लीजिए हमने लिखा है एन एच थ्री, तो इसमें कितने हैं, एक नाइट्रोजन है, यहाँ देखेंगे तो क्या एक नाइट्रोजन है और हाइड्रोजन कितने हैं, तीन है। अगर इसे हम क्या करें, तीन से गुणा कर दें तो इसका मतलब क्या हो गया, नाइट्रोजन की संख्या कितनी हो जाएगी, तीन हो जाएगी, और हाइड्रोजन कितने हो जाएंगे, अब देखिए तीन पहले से थे और तीन से हमने गुणा किया तो तीन त्रिका नौ, यानी हाइड्रोजन की संख्या कितनी हो जाएगी, नौ हो जाएगी। तो गुणांक इस प्रकार से लगाकर हम क्या करते हैं, समीकरण को संतुलित करते हैं। तो देखिए जैसे इसमें आपका पहला समीकरण लिखा हुआ था, ये आयरन को वाटर के साथ अपक्रिया करवा रहे थे तो F E three O four बना और हाइड्रोजन गैस क्या हो गई, निकल गई। ये समीकरण क्या है, संतुलित नहीं है, क्योंकि यहाँ पर आयरन एक है, यहाँ पर आयरन तीन है, यहाँ हाइड्रोजन दो, हाइड्रोजन तो यहाँ भी दो है, ये तो संतुलित है, लेकिन ये ऑक्सीजन यहाँ एक है, यहाँ चार है। तो इस समीकरण को क्या करेंगे हम, संतुलित करेंगे। तो समीकरण को जो संतुलित करने का जो नियम होता है वो क्या होता है, सबसे पहले हम क्या करते हैं, उचित गुणांक लगाकर, देखिए उचित गुणांक लगाकर सबसे पहले हम क्या करते हैं, धातु वाले तत्वों को पहले संतुलित करते हैं, उसके बाद अधातु वाले तत्वों को, और अंत में किसे हम करते हैं, हाइड्रोजन को। तो आपको पता होगा कि सबसे पहले क्या करेंगे, धातु को संतुलित करेंगे, उसके बाद अधातु को, उसके बाद अंत में किसको, हाइड्रोजन को संतुलित करेंगे, यानी उचित गुणांक लगाकर दोनों तरफ बराबर कर लेंगे। तो जैसे आपका ये समीकरण दिया हुआ था ये वाला, इसको हम क्या करते हैं, संतुलित करते हैं। देखिए सबसे पहले इसमें अगर धातु देखा जाए तो क्या है, आयरन आपकी क्या है, धातु है, ऑक्सीजन आपकी क्या है, अधातु है। तो सबसे पहले आयरन को संतुलित करेंगे, फिर ऑक्सीजन को, फिर हाइड्रोजन को। तो चलिए सबसे पहले चरण वन में हम क्या करते हैं, चरण फर्स्ट, चरण फर्स्ट में देखिए हमने धातु को पहले संतुलित करना है। तो इधर तीन आयरन था, इधर आपका तीन आयरन था, इधर एक आयरन था, तो हमने तीन से क्या किया दिया, गुणा कर दिया। यहाँ देखेंगे हमने क्या किया है, तीन से गुणा किया है, इधर भी तीन आयरन हो गए, इधर भी तीन आयरन हो गए। अब इसके बाद चरण दो आएगा, आयरन तो हमारा हो गया संतुलित। इसके बाद देखिए चरण दो, चरण दो में देखिए ये है। अब चरण दो में ऑक्सीजन को संतुलित करेंगे तो इधर देखिए चार ऑक्सीजन थे, इधर एक ऑक्सीजन है, तो इधर हमने क्या किया, चार से मल्टीप्लाई कर दिया, तो इधर भी चार ऑक्सीजन हो गए और इधर तो चार ऑक्सीजन पहले से थे। अब आपका देखिए इसमें आपका जो आपका समीकरण लिखा हुआ है, आयरन भी आपका क्या है, संतुलित हो गया, ऑक्सीजन भी आपका क्या हो गया, संतुलित हो गया, बचा हाइड्रोजन। तो इधर आपके कितने हाइड्रोजन हो गए, आठ हाइड्रोजन हो गए, और इधर आपका भी क्या है, दो ही हाइड्रोजन है। तो लास्ट में चरण तीन में हम क्या करेंगे, हाइड्रोजन को भी संतुलित कर लेंगे। तो देखिए इधर हमने क्या किया, चार हाइड्रोजन, चार गुणांक लगा के हाइड्रोजन की संख्या क्या कर ली, बराबर कर ली। अब इधर देखेंगे आप तो आयरन भी तीन है, हाइड्रोजन चार दूनी आठ है, ऑक्सीजन चार है, इधर आयरन तीन है, ऑक्सीजन चार है, हाइड्रोजन आठ है, यानी समीकरण क्या हो गया आपका, संतुलित हो गया। समीकरण की अवस्था को भी हम क्या करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। जैसे हम कोई पदार्थ ले रहे हैं उस ठोस अवस्था में तो उसे हम यस लिखेंगे, सॉलिड। द्रव अवस्था में तो उसे एल लिखेंगे, लिक्विड लिखेंगे। गैसीय अवस्था में तो उसे हम जी लिखेंगे, गैस। जलीय अवस्था में तो एक्वस लिखेंगे, ए क्यू लिखेंगे। और ये सब क्या करेंगे, जैसे एच टू लिखा हमने, क्या किया, एच टू लिखा हुआ है, अब ये क्या है, गैस है आपकी, तो जी हमने सफिक्स में लिख दिया। तो इस प्रकार से क्या करते हैं हम, जो अवस्था होती है उसको हम क्या करते हैं, लिखते हैं, अभिकारक हो या फिर उत्पाद हो। इसके बाद देखिए हम क्या पढ़ेंगे, रासायनिक अपक्रिया के प्रकार। तो रासायनिक अपक्रिया के प्रकार में जो आपकी पहली रासायनिक अपक्रिया कौन सी, संयोजन अपक्रिया। तो संयोजन अपक्रिया क्या होती है, वह अभिक्रियाएं जिनमें दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर एकल उत्पाद का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं। तो इस प्रकार की अपक्रिया को क्या कहते हैं, संयोजन अपक्रिया कहते हैं। चलिए इसको हम समझते हैं एक एग्जाम्पल के द्वारा। जैसे मान लीजिए आपने क्या लिया, दो अभिकारक लिए, ए प्लस बी, और ये आपने जैसे अपक्रिया करवाई तो आपका केवल एक उत्पाद बना सी। आपने दो अभिकारक लिए थे, उत्पाद एक ही बना। तो ये आपकी क्या है, संयोजन अपक्रिया, यानी ए प्लस बी के योग से आपका क्या बन रहा है, सी बन रहा है। जैसे मैंने लिया ये भी ले लिया, बी भी ले लिया, सी भी ले लिया, डी भी ले लिया, चार अभिकारक हमने क्या किए, ले लिए। और इनसे क्या बना आपका, मान लीजिए एफ कोई उत्पाद बन गया।
तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आपने कितना लिया है, चार अभिकारक लिया है और उत्पाद आपको क्या मिल रहा है, एक ही मिल रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार की अपक्रिया को क्या कहेंगे हम, संयोजन अपक्रिया। संयोजन का मतलब क्या होता है, योजन यानी योग करना। तो ये क्या करते हैं, आपस में जुड़ जाते हैं और आपस में जुड़कर एक उत्पाद का क्या करेंगे, निर्माण करेंगे। जैसे इसमें समझाया भी गया है, देखिए उदाहरण के तौर पर ये आपका ये प्लस बी मिलकर सी बन रहा है, या कोयले का दहन हो रहा है, जैसे देखिए यहाँ पर कोयले का दहन, आप इसमें देखेंगे तो जो आपका कार्बन है और ऑक्सीजन है, ये यहाँ देखिए आप कार्बन और ऑक्सीजन ये ये मिलकर एकल उत्पाद का क्या कर रहे हैं, निर्माण कर रहे हैं, यानी कार्बन डाइऑक्साइड। जैसे आपका हो गया जल का निर्माण, हाइड्रोजन लिया गया, ऑक्सीजन लिया गया तो आपका जल बन गया। बुझा चूना है, यानी पहले हमने क्या किया, चूने का सूत्र लिया कैल्शियम ऑक्साइड, और फिर हमने क्या इसमें पानी मिला दिया तो आपका बना क्या, बुझा चूना बन गया। ये जो आपका बुझा चूना होता है, यही लोग गुटखा खाने में क्या करते हैं, जिस चूने का उपयोग करते हैं वो आपका यही बुझा हुआ चूना सी ओ एच का होल ट्वाइस। ये तो आपकी हो गई क्या, संयोजन अपक्रिया। अब इसमें भी देखिए एक प्रकार की अपक्रिया क्या होती है, उष्मा क्षेपी अपक्रिया। ये आपकी क्या है, उष्मा क्षेपी अपक्रिया। तो उष्मा क्षेपी अपक्रिया ऐसी अपक्रिया होती है जिसमें उत्पाद का तो निर्माण होता ही है, साथ ही साथ उष्मा का भी क्या होता है, उत्सर्जन होता है। जैसे अभी आपने ये एग्जाम्पल पढ़ा ऊपर वाला, ये C A O plus H two O, C A O H का होल ट्वाइस। जैसे आप चूने को पानी में मिलाएंगे तो इसमें से क्या उष्मा भी निकलती है, तो इसे हम क्या कहेंगे, उष्मा क्षेपी अपक्रिया। जैसे उदाहरण भी दिए हुए हैं, प्राकृतिक गैस का दहन यानी मीथेन प्लस ऑक्सीजन मिलकर सी ओ टू बना लिए, वाटर बना आपका, और उष्मा क्या हो गई, निकल गई। दूसरा है आपका एग्जाम्पल, ये देखिए ग्लूकोज आपने लिया और कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन लिया आपने, तो क्या बना, कार्बन डाइऑक्साइड बना, वाटर बना और क्या उष्मा निकली। हम लोग क्या करते हैं, ग्लूकोज हमारे शरीर के अंदर होता है, ऑक्सीजन हम ग्रहण करते हैं और उसके बाद जब ये ग्रहण करते हैं तो दोनों आपस में क्या करते हैं, रासायनिक अपक्रिया कर लेते हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनती है जो हमारे सांस के द्वारा क्या होती है, बाहर निकल जाती है। वाटर भी बनता है और क्या बनता है, उष्मा का निर्माण होता है।
तो ये तो हो गई आपकी क्या? संयोजन अपक्रिया। अब दूसरी जो अपक्रिया है आपकी कौन सी है? वियोजन अपक्रिया। देखिए यहाँ पर जो आपकी है क्या? वियोजन अपक्रिया। वियोजन अपक्रिया क्या होती है? ये ऐसी वह अपक्रिया होती हैं जिनमें एकल अभिकारक टूट कर दो या दो से अधिक उत्पाद का क्या करते हैं? निर्माण करते हैं। जैसे आप देखेंगे ये टूटा किसमें? बी प्लस सी में। तो इस प्रकार की अपक्रिया को हम क्या कहेंगे? वियोजन अपक्रिया। जैसे मान लीजिए आपका ये है, अब ये टूटा तो ये बना B plus C plus D, तीन उत्पाद में विभक्त हो गया, तो इसे हम क्या कहेंगे? वियोजन अपक्रिया कहेंगे। इसके बाद देखिए वियोजन अपक्रिया में भी क्या होता है? एक तो होता है आपका ऊष्मीय वियोजन और दूसरा आपका क्या होता है? वैद्युत वियोजन। वैद्युत वियोजन यानी जब हम ऊष्मा देकर तोड़ते हैं तो ऊष्मीय वियोजन, और विद्युत के द्वारा तोड़ते हैं किसी अपकारक तो वैद्युत वियोजन। तीसरा है आपका क्या? प्रकाशीय वियोजन। यानी प्रकाश के द्वारा जब हम किसी अभिकारक को तोड़ते हैं तो उसे क्या कहते हैं? प्रकाशीय वियोजन। इसके उदाहरण देख लेते हैं। जैसे जो आपका ऊष्मीय वियोजन है, जैसे ये आपका क्या लिखा हुआ? फेरस सल्फेट, हरा होता है, इसको हमने क्या दिया? उष्मा दे दिया। अब उष्मा देंगे तो ये फेरिक ऑक्साइड में टूट जाएगा, सल्फर डाइऑक्साइड में टूट टूट जाएगा और सल्फर ट्राइऑक्साइड में टूट जाएगा। यानी यही चीज़ आपका एक, दो और कितने? तीन, यानी तीन चीज़ों में क्या होगा? टूट गया। हमने क्या दिया इसमें? उष्मा दिया, तो इसलिए हम क्या कहते हैं? उष्मीय वियोजन, क्योंकि हम वियोजन अपक्रिया पढ़ रहे हैं, वियोजित हो रही है ये। <clears throat> इसके बाद देखिए जैसे आपका दूसरा एग्जाम्पल है कैल्शियम कार्बोनेट, चूना पत्थर। सी ए सी ओ थ्री को जब उष्मा देकर हम हीट करते हैं तो कैल्शियम ऑक्साइड बनता है, चूना बनता है, और कार्बन डाइऑक्साइड क्या होती है? बाहर निकल जाती है। ठीक है, इसके बाद देखिए वैद्युत वियोजन भी आ गया। जैसे वाटर है आपका, इसमें हमने वैद्युत धारा प्रवाहित की तो वाटर के जो आपके परमाणु होते हैं हाइड्रोजन के और ऑक्सीजन के, क्या हो जाते हैं? अलग अलग हो जाते हैं, यानी टूट जाते हैं। तो जब ये टूट जाएंगे तो हम क्या कहेंगे? वियोजित हो गए। लेकिन इसको हमने विद्युत के द्वारा तोड़ा है तो वैद्युत वियोजन हो गया है आपका। इसके बाद क्या है आपका? प्रकाशीय वियोजन। अब देखेंगे आप प्रकाशीय वियोजन, तो प्रकाशीय वियोजन में क्या होता है? सूर्य के प्रकाश को हम क्या करते हैं? सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में किसी अभिकारक का वियोजन करवाते हैं। जैसे देखिए इसमें ए जी सी एल है आपका, इसको हमने प्रकाश दिया, तो प्रकाश दिया तो ये टूट गया किसमें, ए जी में और किसमें, सी एल टू में। जैसे आपका क्या है, ए जी बी आर, इसको हमने क्या दिया, प्रकाश दिया, तो ये किसमें टूट गया, एक तो आपका टूट गया ए जी में और एक आपका टूट गया बी are to में। तो देखिए इसमें क्या हो रहा है, अभिकारक टूट रहा है और दो या दो से अधिक उत्पाद का निर्माण कर रहा है, तो ये तो वियोजन हुआ। और वियोजन में कौन सा वियोजन हुआ, प्रकाशीय वियोजन। <clears throat> यानी इसमें वियोजन में आपने तीन प्रकार की अपक्रियाएं पढ़ी। एक तो आपका क्या, उष्मीय वियोजन, जब उष्मा के द्वारा अभिकारक को तोड़ते हैं दो या दो से अधिक उत्पादों में तो उष्मीय वियोजन कहते हैं। उसके बाद आपने पढ़ा वैद्युत वियोजन, जब वैद्युत के द्वारा क्या करते हैं, अभिकारक को तोड़ते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, वैद्युत वियोजन कहते हैं। तीसरा है आपका क्या, प्रकाशीय वियोजन, प्रकाश के द्वारा जब अभिकारक को तोड़ते हैं दो या दो से अधिक उत्पादों में तो उसे क्या कहते हैं, प्रकाशीय वियोजन कहते हैं। इसके बाद आप देखिए इसमें एक अपक्रिया और है, क्या, उष्मा शोषी अपक्रिया, ये यहाँ पर लिखा हुआ देखिए उष्मा शोषी अपक्रियाएं। तो जब संयोजन अपक्रिया में आपने पढ़ा था क्या, उष्मा क्षेपी अपक्रिया, यानी जिसमें उष्मा का क्या हो, उत्सर्जन हो। लेकिन ऐसी अपक्रियाएं, ऐसी अपक्रियाएं जिनमें अभिकारक को तोड़ने के लिए उष्मा या प्रकाश या वैद्युत ऊर्जा की क्या हो, आवश्यकता हो, उसे हम क्या कहेंगे, उष्मा शोषी अपक्रिया। तो ये वियोजन अपक्रिया क्या होती है, उष्मा शोषी अपक्रिया होती है, यानी उष्मा का क्या करते हैं, ग्रहण कर लेते हैं, तभी ये अभिकारक क्या हो जाते हैं, टूट जाते हैं। <clears throat> तीसरा आपका जो है कौन सा, विस्थापन अपक्रिया। विस्थापन अपक्रिया समझते हैं, चलिए पहले देखते हैं <clears throat> विस्थापन अपक्रिया होती क्या है। तो ऐसी अपक्रियाएं जिनमें अधिक क्रियाशील तत्व कम क्रियाशील तत्व को उनके यौगिक से क्या कर दें, विस्थापित कर दें। जैसे देखिए यहाँ पर पहला एग्जाम्पल हम ले रहे हैं, आयरन है, ये भी एक प्रकार का क्या तत्व है। कॉपर सल्फेट है, ये विलयन है, जलीय विलयन। अब जब कॉपर सल्फेट के जलीय विलयन में आयरन को छोड़ते हैं तो आयरन क्या कर देता है, कॉपर को विस्थापित कर देता है, और कॉपर विस्थापित होने के बाद आयरन खुद उससे जुड़ जाता है सल्फेट से, तो फिर सल्फेट बनाया और कॉपर को क्या कर दिया, अलग कर दिया। जैसे इसमें यहाँ ध्यान से आप देखेंगे, ये देखिए आयरन था, आयरन को कॉपर सल्फेट विलयन में डुबोया गया, डाला गया, तो आयरन ने सल्फेट के साथ अपक्रिया कर लिया, और सल्फेट के साथ जो पहले कॉपर लगा हुआ था, ठीक है, उस कॉपर को आयरन ने क्या किया, अलग फेंक दिया या ढकेल दिया या निष्कासित कर दिया, विस्थापित कर दिया। तो इसको क्या कहते हैं, विस्थापन अपक्रिया। जैसे यहाँ नीचे देखिए दूसरा एग्जाम्पल है आपका, जडियन को हमने किसके, कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबोया, तो ये जडियन क्या करेगा, कॉपर को हटाकर सल्फेट के साथ जुड़ जाएगा और जिंक सल्फेट बना लेगा, और कॉपर क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। तो इस अपक्रिया को हम क्या कहेंगे, <clears throat> विस्थापन अपक्रिया कहेंगे। इसके बाद है आपका अगली अपक्रिया जो है आपकी द्विविस्थापन अपक्रिया है। अब द्विविस्थापन अपक्रिया में क्या होता है? ऐसी अपक्रियाएं जिनमें उत्पादों का निर्माण दो यौगिकों के बीच आयनों के आदान प्रदान से होता है। यानी इसमें क्या होता है, एक आयन दूसरे से या दूसरा आयन पहले से क्या कर देगा, आयन को विस्थापित कर देगा। चलिए इसको हम क्या करते हैं, एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं। सबसे पहले यहाँ देखिए, आप देखेंगे तो यहाँ क्या लिखा हुआ है, N A two S O four. अब यहाँ देखिए, इसको अगर हम तोड़ेंगे प्लस और माइनस में तो क्या मिलेगा आपको, आप कहेंगे एन ए प्लस मिलेगा और S O four two minus मिलेगा। तो एन ए प्लस मिलता है ना, तो N A plus S O four two minus, तो ये सब क्या है आपके आयन है। अगर इसको हम तोड़ें तो क्या मिलेगा आपको, बी ए टू प्लस और सी एल माइनस। तो ये आपके क्या है, आयन। अब ये एक दूसरे को क्या करेंगे, विस्थापित करेंगे। चलिए देखते हैं। इसमें आप देखिए जो आपका एन ए था सल्फेट के साथ एस ओ फोर के साथ जुड़ा हुआ था, B A C L two के साथ जुड़ा हुआ। अब बी ए अपक्रिया में एस ओ फोर के साथ जुड़ जाएगा और एन ए किसके साथ जुड़ जाएगा, सी एल के साथ जुड़ जाएगा। जैसे देखो बी ए जुड़ा एस ओ फोर के साथ, बेरियम सल्फेट बना लिया, और सोडियम किसके साथ जुड़ा, एन ए, सोडियम जुड़ा सी एल के साथ, तो एन ए सी एल बना लिया। तो ये क्या हो रहा है, विस्थापित हो रहा है। इसमें एन ए भी विस्थापित कर रहा है सी एल टू से बी ए को, और बी ए भी विस्थापित कर रहा है एस ओ फोर को एन ए टू से। तो इस प्रकार की अपक्रिया को क्या कहेंगे, द्विविस्थापन अपक्रिया। जैसे अगला एग्जाम्पल देखिए, K two S O four B A C L two. अब के टू एस ओ फोर क्या करेगा, के सी एल बना लेगा, और बी ए क्या करेगा, एस ओ फोर के साथ क्रिया कर लेगा। तो ये हो गया आपका क्या, द्विविस्थापन अपक्रिया। इसके बाद देखिए अगली अपक्रिया आपकी कौन सी है, ऑक्सीकरण एवं अपचयन। एवं अपचयन। ऑक्सीकरण को हम क्या कहते हैं, उपचयन अपक्रिया भी कहते हैं। तो ये अपक्रियाएं क्या होती है, सबसे पहले इसमें दो प्रकार के, एक तो उपचयन हो रहा है, एक तो अपचयन हो रहा है। तो दोनों अपक्रियाएं हम जानते हैं क्या है। सबसे पहले देखिए ऑक्सीकरण। ऑक्सीकरण क्या होता है, ऑक्सीकरण को हम क्या कहते हैं, उपचयन होता है। किसी पदार्थ से ऑक्सीजन की क्या हो, किसी पदार्थ में ऑक्सीजन की वृद्धि हो, यानी ऑक्सीजन आकर जुड़ जाए, तो उसे हम क्या कहेंगे, ऑक्सीकरण हो रहा है। किसी पदार्थ से हाइड्रोजन क्या हो रहा हो, निकल रहा हो, हाइड्रोजन का ह्रास हो रहा हो, तो उसे हम क्या कहेंगे, ऑक्सीकरण अपक्रिया। हाइड्रोजन का ह्रास हो सकता है, ऑक्सीजन में वृद्धि हो सकती है, या इलेक्ट्रॉन का त्याग करना भी क्या है, ऑक्सीकरण अपक्रिया है। जैसे देखिए एग्जाम्पल, एग्जाम्पल में है आपका, ये है आपका कार्बन, ऑक्सीजन से क्रिया कर दिया। अब कार्बन जैसे ही ऑक्सीजन से जुड़ा तो ऑक्सीजन से जुड़ने को हम क्या कहते हैं, ऑक्सीकरण, तो ऑक्स या उपचयन अपक्रिया। तो यहाँ क्या हो गई, उपचयन अपक्रिया हो गई। उसके बाद देखिए कॉपर है और ऑक्सीजन है। अब कॉपर जैसे ऑक्सीजन जुड़ा तो सी you copper oxide बनाया, तो ये भी क्या हो गई, ऑक्सीकरण अपक्रिया। इसके बाद देखिए ये जो आपका कॉपर ऑक्साइड है, हाइड्रोजन है, ये दोनों जब आपस में मिलते हैं तो कॉपर अलग हो जाता है, हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ मिलकर जल बना लिया। तो हाइड्रोजन का क्या हुआ यहाँ, ऑक्सीकरण हुआ या उपचयन कह सकते हैं। तो ये सब क्या है, उपचयन अपक्रिया। उसके बाद क्या है आपकी अगली, अपचयन अभिक्रिया। अपचयन अपक्रिया। देखिए अपचयन अपक्रिया में क्या होता है कि जैसे आपने अभी पढ़ा क्या, ऑक्सीजन का जुड़ना या हाइड्रोजन का निकलना ऑक्सीकरण कहलाता है, लेकिन इसमें उल्टा होता है। जब किसी पदार्थ से क्या हो, जब किसी पदार्थ से ऑक्सीजन का क्या हो, ह्रास हो, यानी ऑक्सीजन निकल रहा हो, जब किसी पदार्थ में हाइड्रोजन की क्या हो रही हो, वृद्धि हो रही हो, हाइड्रोजन की वृद्धि हो रही हो, या इलेक्ट्रॉन कोई पदार्थ क्या कर रहा है, ग्रहण कर रहा है, तो ये सब घटनाएँ क्या कहलाएंगी, अपचयन कहलाएंगी, अपचयन अपक्रिया। देखिए इसमें आपका उदाहरण दिया हुआ है, देखिए जैसे है आपका कॉपर ऑक्साइड, हाइड्रोजन से क्रिया करके कॉपर और जल बना रहा है। अब इसमें जब आप देखेंगे तो ये कॉपर ऑक्सीजन से जुड़ा हुआ था पहले, अब कॉपर क्या हो गया, स्वतंत्र हो गया, तो ऑक्सीजन से निकलना क्या कहलाता है, अपचयन। और यहाँ देखिए हाइड्रोजन अकेला था, इसके साथ ऑक्सीजन क्या हो गया, जुड़ गया, तो यहाँ पर ऑक्सीजन का जुड़ना हो रहा है तो ऑक्सीकरण हो रहा है या उपचयन। तो अब उपचयन और अपचयन दोनों अपक्रिया क्या होती हैं, साथ साथ होती हैं। इसके बाद देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है कि इस अपक्रिया में कॉपर ऑक्साइड, ये तो वही समझाया जो अभी हमने क्या किया समझाया। इस अपक्रिया को रेडॉक्स अपक्रिया भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसे हम, रेडॉक्स अपक्रिया। ये आपकी क्या, रेडॉक्स अपक्रिया भी कहते हैं। यानी वही अपक्रिया जिसमें क्या हो, अपचयन भी हो और उपचयन भी हो, उपचयन एवं अपचयन दोनों साथ साथ हो रहे हो, तो इसे हम क्या कहेंगे, रेडॉक्स अपक्रिया।
दैनिक जीवन में अपक्रियाओं का क्या प्रभाव पड़ता है, इसको जान लेते हैं। दैनिक जीवन में अपक्रियाओं का प्रभाव, तो दैनिक जीवन में अपक्रियाओं का जो प्रभाव है सबसे पहले क्या है, संक्षारण है। इसमें क्या होता है, जब कोई धातु धातु ऑक्सीजन या नमी से, आर्द्रता से या अम्ल से क्रिया करती है, उसके संपर्क में आती है, तो धातु की ऊपरी परत क्या होती है, कमजोर होने लगती है, संक्षारित होने लगती है। इसी प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, संक्षारण कहते हैं। जैसे आपने देखा होगा कोई लोहा रख दीजिए ठीक ठाक, तो कुछ दिन बाद उसमें क्या लग जाएगा, जंग लग जाएगा, बाहर खुले में रख दीजिए। वो किससे क्रिया क्रिया करता है, वो टू से, ऑक्सीजन से क्रिया करके ऑक्साइड बना लेता है और धीरे धीरे धातु क्या होती है, नष्ट होने लगती है। तो ये हो गया क्या आपकी संक्षारण। तो संक्षारण क्या है, एक प्रकार की प्रक्रिया है जिससे धातु क्या करती है, जो आपकी धातु होती है वो ऑक्सीजन से क्रिया करके, आर्द्रता से क्रिया करके, अम्ल से क्रिया करके ऊपरी परत अपनी कमजोर कर लेती है। तो इसी को क्या कहते हैं, संक्षारण कहते हैं। दूसरा है आपका क्या, लोहे पर जंग लगना। अब लोहे पर जंग लगना भी क्या है, लोहा ऑक्सीजन से क्रिया करेगा तभी जंग लगेगा। चांदी के ऊपर काली परत का जमना, तांबे के ऊपर हरी परत का चढ़ना, ये सब क्या है, संक्षारण के उदाहरण है। संक्षारण का मतलब होता है कोई धातु क्या करे, किसी यानी रास, रासायनिक अभिक्रिया कर ले, किसके साथ, ऑक्सीजन के साथ, क्योंकि वायु में क्या होता है, ऑक्सीजन होता है। अब वायुमंडल में कई सारी गैसें होती है, जैसे नाइट्रोजन भी होती है, ऑक्सीजन भी होती है। तो नाइट्रोजन जो होती है वो क्या होती है, किसी से क्रिया नहीं करती है, इसीलिए चिप्स वगैरह के पैकेट में नाइट्रोजन को भर दिया जाता है। लेकिन ऑक्सीजन जो होती है वो बहुत क्रियाशील होती है, इसीलिए यदि कोई आप भोजन वगैरह कुछ भी वायु में खुला रख दें तो कुछ समय बाद उसमें क्या हो जाएंगे, कीड़े पनप जाएंगे, छोटे छोटे बैक्टीरिया आ जाएंगे। किसके कारण, ऑक्सीजन के कारण। तो ऑक्सीजन क्या करती है, क्रिया कर लेती है। जैसे लोहे को रख दीजिए वायु में कुछ दिन तक, तो वो धीरे धीरे क्रिया करके क्या जंग लग जाएगी उसमें, तो धीरे धीरे क्या हो जाएगा, खराब हो जाएगा। इसके बाद देखिए आपका क्या है, विकृत गंधिता। तो विकृत गंधिता क्या होती है, इसको भी जानते हैं। जो आपका विकृत गंधिता है वो क्या होती है, जब वसायुक्त और तैलीय खाद्य सामग्री वायु के संपर्क में आने पर क्या होती है, अपचयित हो जाती है, उपचयित हो जाती है, ऑक्सीकृत हो जाती है, जिससे उसके स्वाद और गंध में क्या हो जाता है, परिवर्तन हो जाता है। तो इसे क्या कहते हैं, विकृत गंधिका। जैसे मान लीजिए आपने भोजन क्या किया है, रख दिया, तो वो क्या करेगा, कुछ दिनों, दो तीन दिन तक आप भोजन रखा रहिए, रहने दीजिए वैसे खुला, तो वायु से क्रिया करके उसमें क्या हो जाएगी, सड़न पैदा हो जाएगी, गंध निकलेगा। तो क्या हो जाता है, ऑक्सीकृत हो जाता है। किससे, ऑक्सीजन से क्रिया करके। तो इसी घटना को हम क्या कहते हैं, विकृत गंधिता कहते हैं। विकृत गंधिता यानी ये अब क्रिया जो होगी किससे होगी, सॉरी देखिए, ये जो अपक्रिया होगी आपकी वसायुक्त तैलीय खाद्य सामग्री से होगी और वायु के संपर्क में आने पर ही होगी, क्योंकि वायु में ऑक्सीजन रहती है। जैसे संपर्क में आएगी तो उसका स्वाद वगैरह सब कुछ क्या हो जाएगा, बदल जाएगा, सड़न पैदा हो जाएगी। तो इसी को क्या कहेंगे, विकृत गंधिता कहेंगे। अब इसको रोकने के भी उपाय हैं। विकृत गंधिका कैसे रोका जा सकता है? देखिए, इसको क्या किया जा सकता है, वायुरोधी बर्तनों में खाद्य सामग्री को रखकर इसे रोका जा सकता है। वायु के स्थान पर नाइट्रोजन गैस को भरकर, जैसे अभी हमने क्या बताया, जो नाइट्रोजन गैस होती है बहुत कम क्रियाशील होती है, किसी से क्रिया नहीं करती जल्दी, तो ये भी क्या करती है, विकृत गंधिका को रोकती है। शीतलन द्वारा, जैसे आपने देखा होगा फ्रिज में कोई सामान रख दो काफ़ी दिन तक रखा रहता है, तो शीतलन द्वारा भी क्या करते हैं, विकृत गंधिता को रोका जा सकता है। तो मैं आशा करता हूँ ये जो आपका चैप्टर यहाँ से क्या हो रहा है, समाप्त हो गया, this chapter and हो गया यहाँ से। तो मैं आशा करता हूँ ये चैप्टर आपको समझ में आ गया होगा।